आज बात करने वाला है एक multimeter के ऊपर कि एक multimeter को किस तरह से यूज़ में लिया जाता है। अगर आपको multimeter प्रॉपरली तरीके से यूज़ करना आता है तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपंकर, आपका बहुत बहुत स्वागत है CREATIVE DIPU Channel पे। तो फ्रेंड फिर से आ गया नया वीडियो लेके। वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, जिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को कर लो फटाफट से सब्सक्राइब और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे सिलेक्ट करो, क्योंकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखो multimeter तो ऐसे दो तरह का होता है, एक होता है analog multimeter, दूसरा होता है digital multimeter. तो मेरे पास दोनों digital multimeter है और मैं आज digital multimeter के ऊपर ही बात करने वाला हूँ। तो देखो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे ना multimeter में बहुत डिटेलिंग में नहीं बात कर रहा हूँ कि multimeter किस तरह से वर्क करता है, multimeter के बहुत सारे पार्ट होता है, तो उसके ऊपर बहुत डिटेलिंग में नहीं बात करने वाला हूँ, बट ऊपर ऊपर से बेसिकली आज देखने वाला है कि किस तरह से यूज़ में लिया जाता है, किस तरह से मेजरमेंट किया जाता है, ठीक है। तो ये देख सकते हो, ये बहुत ही सस्ता वाला multimeter आता है जो आप लोग को लोकल मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और ये वाला जो multimeter है थोड़ा प्राइस इसका ज़्यादा है। तो ये है मैक्सटेक कंपनी का, ये आ, कोई स्पॉन्सरशिप वीडियो नहीं है। तो देख सकते हो ये वाला मैं multimeter यूज़ कर रहा हूँ काफ़ी दिन से। तो देख सकते हो ये है पीछे का बैक कवर, जैसे आपका फ़ोन में बैक कवर रहता है सेम उसी तरह से इसका भी बैक कवर है। और हर एक multimeter नाइन वोल्ट बैटरी से ऑपरेट होता है। चलो सबसे पहले देखेंगे ये जो हमारा टर्मिनल होता है, जो लीड होता है, इस लीड को कहाँ कहाँ लगाना है, ठीक है। तो देखो ये जो लीड है, देखो फ्रेंड्स यहाँ पे इस लीड को, जो ब्लैक वाला लीड है, ठीक है, हर एक multimeter के साथ आप लोग को टर्मिनल मतलब जो लीड है, टेस्टिंग लीड, वो मिल जाएगा। तो ब्लैक वाला जो है ये पूरा टाइम और ऑल टाइम आप लोग को कॉमन वाला देख सकते हो, यहाँ पे जो कॉमन वाला पोर्ट है यहाँ पे लगाना होगा। तो अभी आता है यहाँ पे हमारा रेड कलर का लीड के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे जो रेड कलर का लीड है ये ना आ, मतलब टाइम टाइम में चेंज होता है। जैसे कि रेड वाला मतलब जो ब्लैक वाला है तो फिक्स्ड है कॉमन में, कोई बात नहीं। लेकिन जब हम वोल्टेज चेक करेंगे तब यहाँ पे जो वी वाला पॉइंट है इसमें लगाना होगा। अगर हमको रेजिस्टेंस मतलब ओम्स में जो रीडिंग देखो, यहाँ से जो लोगो है ओम्स का, तो अगर हम लोग को रेजिस्टेंस चेक करना है तो यहाँ पे लगाना होगा। अगर हम लोग को मिली एम्पियर चेक करना है तो यहाँ हम लोग को यहाँ पे लगाना होगा। अगर हमको डीसी एम्पियर चेक करना है तब जाके हम लोग को यहाँ पे लगाना होगा। अगर इनसाइड देखोगे तो ये दोनों जो है पैरेलल में है और ये दोनों है सीरीज में, तो यहाँ पे हम लोग को यहाँ पे अभी लगा देना होगा, ठीक है। उसके बाद अभी ये नॉब में आता है, क्योंकि यही चीज़ है हमारा मेन। अगर इसको आप गलत तरीके से यूज़ करोगे तो ये बहुत ही जल्द ख़राब हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग देखेंगे डीसी किस तरह से मेज़रमेंट किया जाता है। मतलब हमारा जो बैटरी रहता है, यहाँ पे एसएमपी से जो आउटपुट आता है कि डीसी जो लिखा रहता है डीसी मतलब डायरेक्ट करंट। जैसे कि देखो ये वाला है बैटरी है, ठीक है, बारह वोल्ट का, तो ये है डीसी पावर सप्लाई, ठीक है। और आपका घर में जो पावर सप्लाई होता है वो है एसी मतलब ऑल्टरनेटिव करंट। तो हम लोग को सबसे पहले देखेंगे कि डीसी किस तरह से मेजरमेंट किया जाता है multimeter से। Multimeter से आप लोग ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एक आइकॉन देखने को आप लोग को मिलेगा। जैसे देखो यहाँ पे वी है, एक लाइन है और नीचे डॉट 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 है। मतलब यहाँ पे ए वाला जो साइन है इसका मतलब है ए डीसी, ठीक है। तो यहाँ पे डीसी में कितना है, देखो ये वाला थोड़ा हरा कलर के, यहाँ पे रेड है, ऑफ है इसलिए रेड है। और यहाँ से देखो 600 से 200 एम तक वाइट है और यहाँ पे जो आइकॉन है वी है और यहाँ पे एक लाइन है और नीचे डॉट डॉट है। मतलब इस साइड, जिस साइड आप लोग को ये वाला आइकॉन देखने को मिलेगा उस साइड है डीसी मेजरमेंट करने का जगह। अभी देखो, अभी सबसे पहले ये छोटा वाला जो हमारा बैटरी है जो है कि 12 वोल्ट का एक डीसी बैटरी है। अगर हाँ बैटरी डीसी का ही होता है तो यहाँ पे बैटरी है, तो बैटरी ये वाला है 12 वोल्ट का, ठीक है। तो हम लोग को किस तरह से ये वाला बैटरी को मेजरमेंट करना है, तो देखो सिंपली उसी तरह से ब्लैक को ब्लैक में लगा दिया, मतलब कॉमन में, और रेड को लगा दिया वोल्ट में। तो यहाँ पे वी का मतलब यहाँ पे वोल्टेज है, वोल्टेज मेजरमेंट करना है इसलिए यहाँ पे वी में लगा दिया, ठीक है। चलो, और यहाँ पे अभी इसको लगाएंगे। देखो अभी हमारा बैटरी है 12 वोल्ट का, तो हम लोग को लगाना है मैक्सिमम टू मैक्सिमम 20, मतलब यहाँ पे 200 भी लगाएंगे तब भी कोई बात नहीं, ठीक है। यहाँ पे 600 लगाएंगे तब भी कोई बात नहीं, यहाँ पे 2 वोल्ट लगाएंगे तब भी कोई बात नहीं, लेकिन हम लोग को तो कुछ ज़्यादा लगाना है। जैसे यहाँ पे 12 है तो अगर यहाँ पे 15 होता तो हम लोग को 15 लगाना है। तो यहाँ पे 12 वोल्ट में सिलेक्ट कर दिया। यहाँ पे देखो ये वाला है पॉजिटिव और ये वाला है नेगेटिव, तो पॉजिटिव में पॉजिटिव और नेगेटिव में नेगेटिव लगाएंगे। तो देख सकते हो यहाँ पे 11.94 वोल्ट 95 वोल्ट आ रहा है। इस रीडिंग को आप लोग को लेना है और आप लोग को चाह रहे हो कि ये वाला होल्ड होकर रखे, मतलब यहाँ पे रह जाए, तो यहाँ पे जो होल्ड वाला जो बटन है इसको एक बार प्रेस कर देना होगा। तब ये लीड को आप हटा दो, कोई बात नहीं, यहाँ पे जो रीडिंग है वो यहाँ पे रह जाएगा, मतलब होल्ड हो जाएगा। और यहाँ पे लाइट के लिए देख सकते हो, यहाँ पे लाइट देखो आ रहा है, ठीक है। और फिर से यहाँ पे होल्ड बटन को प्रेस करोगे तो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप डीसी बैटरी को चेक कर सकते हो एक multimeter से। तो देख सकते हो यहाँ पे 3.7 वोल्ट का बैटरी है, ये वाला पॉजिटिव है तो पॉजिटिव के पॉजिटिव लगाएंगे और नेगेटिव में नेगेटिव। तो देख सकते हो यहाँ पे 4.02 वोल्ट दिखा रहा है, बहुत ही अच्छा तरीके से। यहाँ पे और एक बैटरी है जिसमें पॉजिटिव में पॉजिटिव और नेगेटिव में नेगेटिव लगाऊंगा तो देख सकते हो यहाँ पे 12.93 मतलब प्रॉपर वोल्टेज यहाँ पे शो हो रहा है। तो कुछ इस तरह से आप बैटरी को मतलब चेक कर सकते हो multimeter से। तो अभी देखेंगे कि एक multimeter से एसी करंट को किस तरह से मेजरमेंट किया जाता है। मतलब आपका घर में जो पावर सप्लाई आता है वो होता है एसी पावर सप्लाई, तो उस पावर सप्लाई को एक multimeter से किस तरह से मेजरमेंट करोगे। तो यहाँ पे फिर से multimeter को ले लिया और multimeter में फिर से यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे और एक साइन आप लोग को देखने को मिलेगा। जो देखो यहाँ पे फिर से वी है, मतलब वोल्ट है। और यहाँ पे देखो थोड़ा यहाँ पे वेव करके एक साइन है, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पे वेव करके एक साइन है। ये जो साइन है ना, ये जो साइन और ये जो लोगो है, जहाँ पर भी आप लोग को दिखाई देगा उसका मतलब है एसी करंट, मतलब ऑल्टरनेटिव करंट। और यहाँ पे जो लोगो और यहाँ पे जो साइन है, अगर इसको आप दिखाई दे रहे हैं तो मतलब है डीसी करंट। तो कभी गलती मत करना, ये है एसी और ये है डीसी, ठीक है। तो जो तरीका है वो सेम है। तो हमारा जो घर का पावर सप्लाई रहता है वो ज़्यादातर टाइम 200 वोल्ट से ऊपर रहता है। तो ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे जो रीडिंग आप लोग को दिखाई देगा ये है 600 वोल्ट और 200 वोल्ट। मतलब ये जो multimeter है इस multimeter से आप लोग को मिनिमम 200 वोल्ट आप लोग को इसमें आ, मतलब चेक कर सकते हो और मैक्सिमम टू मैक्सिमम 600 वोल्ट आप इस multimeter से चेक कर सकते हो। अगर यहाँ पे थाउजेंड वोल्ट दिखाई देगा, जैसे कि ये वाला जो multimeter है यहाँ पे देखोगे सेवन हंड्रेड फिफ्टी वोल्ट, मतलब इसमें आप सेवन हंड्रेड फिफ्टी वोल्ट तक इसमें मेजरमेंट कर सकते हो। लेकिन ये वाला जो multimeter है मैक्सिमम टू मैक्सिमम 600 वोल्ट ही आप मेजरमेंट कर सकते हो। तो ये वाला जो देख सकते हो ये कॉट है। तो यहाँ पे मैं घर का जो पावर सप्लाई है उसको यहाँ पे ले लिया। तो स्विच को करते हैं ऑन और यहाँ पे जो लीड है इस लीड को सिलेक्ट करूँगा 600 वोल्ट में, ठीक है। तो अभी यहाँ पे मैं लगाऊंगा, और हाँ, और एक चीज़ फिर से बता रहा हूँ, यहाँ पे ब्लैक कलर का कॉमन में और जो रेड कलर है ये है वोल्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे 600 मैंने लगा दिया और यहाँ पे एक लीड को लगा रहा हूँ एक पॉइंट में, दूसरा लीड को दूसरा पॉइंट में। तो देख सकते हो यहाँ पे जो वोल्टेज शो हो रहा है वो है 220 वोल्ट। अगर इस इसको हम ऐसे होल्ड करना चाहता हूँ तो इसको होल्ड बटन को एक बार प्रेस करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो जो रीडिंग आ रहा है है 219 या 20 वोल्ट। तो कुछ इस तरह से आप चेक कर सकते हो। तो सेम उसी तरह से अगर इसको आप 200 वोल्ट से चेक करोगे तो यहाँ पे रीडिंग शो नहीं होगा क्योंकि 200 वोल्ट से ज़्यादा है। तो फिर से मैं एक चेक करके दिखा रहा हूँ, देख सकते हो यहाँ पे जो पूरा ब्लैंक हो रहा है, मतलब यहाँ पे अगर 600 में कर दूंगा तो यहाँ पे जो वोल्टेज आ जाएगा 220 वोल्ट। मतलब कुछ इस तरह से आपका जो घर का पावर सप्लाई होता है तो उस घर का पावर सप्लाई को आप मेजरमेंट कर सकते हो एक multimeter से। तो अभी देखेंगे कि एक multimeter से रेजिस्टेंस को किस तरह से मापा जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे यहाँ पे रेजिस्टेंस है। तो जब पहली बार आप रेजिस्टेंस को देखोगे तो <laughs> बहुत मतलब ऐसे घबराहट होगा कि भाई कितना कलर है, देखो ये वाला भी अलग कलर है, यहाँ पे और भी बहुत सारे तरह तरह के कलर है, देख सकते हो। क्योंकि रेजिस्टेंस को आ, मतलब आप लोग को पहचान पाओगे तो वो है उसका कलर देख के। तो अगर कलर देख के नहीं पहचान पा रहे हो तब आएगा multimeter का बारी। तो यहाँ पे कोई मैं रैंडमली यहाँ पे आ, कोई भी रेजिस्टेंस में ले रहा हूँ, ठीक है, ऐसे उसका कलर देख के तो आप लोग को पता चल ही जाएगा, फिर भी आ, मैं नॉर्मली कोई भी रैंडम उठा रहा हूँ, ठीक है। तो चलो यहाँ पर भी ये वाला रेजिस्टेंस है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस को मैं ले रहा हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पे मैं बस चार रेजिस्टेंस को ले लिया यहाँ पे रीडिंग को देखने के लिए। तो यहाँ पे जो कलर आप देखोगे तो यहाँ पे जो पहला कलर है वो है रेड रेड येलो, दूसरा यहाँ पे जो रेजिस्टेंस लिया वो है येलो ब्राउन रेड, और यहाँ पे तीसरा है ऑरेंज ऑरेंज ब्राउन, और यहाँ पे जो चौथा है वो है रेड रेड ब्लैक। तो यहाँ पे अगर कलर देख के आप लोग को पहचान आ रहा है कि भाई ठीक है तो कोई बात नहीं। और ऊपर से अगर रेजिस्टेंस ख़राब हो गया, रेजिस्टेंस वो जल गया है और ख़राब हो गया है, ब्रेक डाउन हो गया, तो उसको भी इसी तरह से चेक किया जाता है।
तो देखो सबसे पहले यहाँ पे जो ये वाला जो रेजिस्टेंस है इसको मैं चेक करके दिखा रहा हूँ। तो सेम उसी तरह से यहाँ पे जो ब्लैक कलर का लीड होगा वो है कॉमन में, और जो रेड कलर का होगा वो होगा यहाँ पे देखो ये वाला जो साइन है ना, यहाँ पे देख सकते कुछ इस तरह सा है, ये है ओम्स का साइन, मतलब यहाँ पे रेजिस्टेंस को जो यूनिट होता है वो है ओम्स। तो यहाँ पर इसको लगा देना होगा। लगाने के बाद देखो यहाँ पे जो हमारा रेजिस्टेंस है इसका कलर कलर कोड है रेड रेड ब्लैक। तो हम लोग को पता नहीं कि ये कितना वैल्यू है, इसका कलर कोड का मतलब क्या है। तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है इसका और एक कलर है, जैसे तो गोल्ड है। गोल्ड का मतलब होता है कि यहाँ पे प्लस माइनस फाइव, मतलब फाइव ज़्यादा भी हो सकता है, फाइव मतलब कम भी हो सकता है। तो सबसे पहले इसको टेस्ट करके मैं दिखाने वाला हूँ। और उसके पहले एक बात कि रेजिस्टेंस को कभी भी हाथ में लेके इसको टेस्ट नहीं करना है, क्योंकि आपका बॉडी का भी एक रेजिस्टेंस है। तो यहाँ पे क्या सबसे पहले जब चेक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे रीडिंग आप लोग को देखने को मिलेगा। जैसे 200, 200 का मतलब होता है 200 ओम्स, ठीक है। 2 के होता है 2 के ओम्स, यहाँ पे 20 के, यहाँ पे 200 के और 2 एम। 2 एम का मतलब होता है 2 मेगा ओम्स। सबसे पहले यहाँ पे सभी रेजिस्टेंस को देखने के लिए यहाँ पे सबसे पहले मैं 2 एम में लगा के दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पे जो रीडिंग देखो जीरो जीरो है, बहुत कम आ रहा है। तो हम लोग को 200 के में लगा के दिखा रहा हूँ, तो देख सकते हो यहाँ पे 0.02 आ रहा है, मतलब इसको बहुत कम रीडिंग है इसका। तो चलो ये एकदम टू ओम मतलब 200 ओम्स में लगा के दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पे जो रीडिंग आ रहा है वो है 22.2 ओम्स। तो यहाँ पे 22.7 आ रहा है। तो चलो इसको होल्ड करते हैं, ठीक है। तो अभी देखो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं सिलेक्ट करके रखा हूँ 200 ओम्स में और रीडिंग आ रहा है 22.7, मतलब ये जो रेजिस्टेंस है ये है 22 ओम्स रेजिस्टेंस, ठीक है, 22 ओम्स। तो यहाँ पे देखोगे यहाँ पे पहले एक पॉइंट है, उसके बाद है 333, मतलब ये है 333 ओम्स का, ठीक है। तो सेम उसी तरह से यहाँ पे और एक रेजिस्टेंस यहाँ पे लेंगे और इसका देख लेंगे। यहाँ पे जो रीडिंग यहाँ पे सो ही नहीं हो रहा है भाई, चलो इसका रीडिंग थोड़ा ज़्यादा करके देखते हैं। देख सकते हो यहाँ पे फिर भी शो नहीं हो रहा है, देख सकते हो यहाँ पर देखो फिर भी शो नहीं हो रहा है। तो टू एम में सिलेक्ट करके देखता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो। तो ये वाला जो रेजिस्टेंस है ये है 213 के ओम्स का। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे टू एम में सिलेक्ट किया है और ऊपर से यहाँ पे जो वैल्यू आ रहा है पॉइंट टू हंड्रेड थर्टीन या फोर्टीन ओम्स में आ रहा है, मतलब यहाँ पे जो रीडिंग है वो है 213 किलो ओम्स, ठीक है। अगर कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है तो वो ब्रेकडाउन है, मतलब वो रेजिस्टेंस ख़राब है। तो देखो फ्रेंड्स अगर इसमें भी और भी कुछ फीचर्स है, जैसे किस तरह से डायोड को चेक किया जाता है, यहाँ पे ट्रांजिस्टर होता है N P N P N P transistor, यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है थोड़ा लंबा है और ऊपर से जो एम्पियर वाला है ये भी छोटा है लेकिन ये भी है। तो और भी चीज़ इस तरह ये जो multimeter है इसको यूज़ में लिए जाते हैं मेजरमेंट करने के लिए। अगर इस वीडियो में मैं डालूंगा तो वीडियो और लंबा हो जाएगा, तो इसका पार्ट टू लेके आएंगे बहुत जल्द, तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, नहीं तो वो मिस हो जाएगा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, thank you.